एक सेठ जी का भाइयों <clears throat> तीन बालक, तीन छोरो थो, और भगवान किसी करनी चौथो भी हो गयो भाइयों। पर लेकिन चौथो जब होएड़ो ना, उसे घरवाली जो है का देहांत हो गयो। छोरो हो गयो चार, <clears throat> अगर हाली का हो गया देहांत, काम धंधो ठीक ठाक तो बड़ा परेशान हो आके भाई उसने अपने बच्चे पालो, बिजनेस में से बढ़िया थो, कोई दिक्कत कोई नहीं तो। <clears throat> पर लेकिन अगर घरवाली ना हो तो दिक्कत तो रहे है भाई, या नहीं रहतो? अरे रहे है ना, घरवाली ना हो तो बच्चे नहीं पाल सकते ना इंसान है। तो उसने फिर भी बेचारे ने कह कह लोगों ने बताना बताना कहो कि तू शादी कर ले सेठ जी, कुछ कोई दिक्कत कोई नहीं, परेशान मत हो और कर ले, न्यू हो जाएगा ना ना भाई ना। जब एक ने वफा ना दिया तो दूसरी के दे करो पायो। अरे चार मुहूर्त देकर चली गई और क्या करूं। <clears throat> तो ऐसे करते करते भाइयों <clears throat> उसने जो है टाइम निकालो। जैसे जैसे टाइम आया उन्होंने अपने लड़के की शादी करनी चालू कर दी। जैसे चौथे लड़के की शादी की तो बीमार रहने लग गयो, बीमार रहने लग गयो। उसको काम धंधा था, उसके दो बड़े तीन छोरे थे, उनने संभाल लियो। कारण जो काम धंधा संभाल ले, चाबी उसके हाथ में आ जाया करे। बूढ़ा घर पर पड़े रहा बेचारो, बीमार थोए तो दवाई बूटी थोड़ी बहुत सेवा जैसे करते तो कर कर चालू करने लगे सेवा कि हमारे बाप ने बहुत करा बहुत करा। कुछ दिन के बाद वो भूल गए, बड़े आले भूल गए। तो भाई सेवा <clears throat> करने में काम चोरी चालू हो गयो। कदे बहू भी कुछ बोल दे, कदे छोरा भी कुछ बोल दे। और छोटो जो लड़का था वो देखता रहता, ओहो आज मेरे बाप का अनादर होने लग रहा भाई। अपने घर वाले ने समझाता, देखे सेवा करा कर। <clears throat> वह सेवा करती तो उसकी जेठानी उन्हें भी सुनाती। एक दिन तंग आ गयो, उधर से बाप की बीमारी और उधर से वो तंग, <clears throat> और तंग भी ज्यादा हो गयो। <clears throat> उसने अपनी युक्ति लगाई, कहने लगा अरे भाई एक काम करो, हमारा जो पिताजी जो हमारा बाप से ना सेठ जी जो है बीमार रहे <clears throat> और घर में कलेशबाजी भी रही इस बात के लिए, तुम मन्ने दे दो, मैंने बाहर ले जाकर इनकी सेवा कर लूंगा। मैं बोला, तू ले तो जा, <clears throat> पर कल न तू ठीक करा के इसने सारा धन दौलत अपने नाम करा लेगा।
इसलिए हम तो नहीं जान देंगे, इन्हें बूढ़े ना आड़े मानो तो कोई दिक्कत को नहीं, नहीं मानने। <clears throat> अगले दिन फिर बैठे हो, फिर कही ये बात, तो बोला भाई इतना न्यू लाग गया ना कि मैं धन दौलत लूंगा इसकी, तुम एक काम करो कागज पे लिखवा लो, मैं कोई इसकी कोई धन दौलत नहीं लूंगा। बोला फिर कोई दिक्कत तो कोई नहीं भाई। तीनों भाइयों ने फटाफट कागज बनवाया लो <clears throat> और उसके साइन करा लियो कि मैं अपनी बाप की जायदाद मतलब एक तिनको भी नहीं लूंगा, बस अपने बाप की सेवा के लिए मैं लेकर जाऊंगा। उसके घर बड़ी नेक लगाई थी, पाछा पाछा बोली मैं चल लूंगी, मैं आड़ा क्या करूंगी तू कोई नहीं और सेवा तन्ने के लिए क्यों करने, मन भी करना है। जब वहां चली <clears throat> तो जो उसका गहना वहना था साथ लेकर चली, जो गहना था उसका गहना बेच बेच कर उसने बेचारे ने किराए पर मकान लियो, वो नगरी छोड़कर दूसरी नगरी में जाके सेवा करी। सेवा करते करते वो और बीमार हो गया और सोची काम क्या करोगे भाई, काम तो कुछ है नहीं, पहले भी कोई काम करूँगा क्या करूंगा, पर बाणियों को जाकर तक तो कुछ ना कुछ तो करना है। तो उन्हें कुल्हाड़ी लाया खरीद के और रोजाना जंगल में तो लकड़ी काट के लाता और बेचता और अपना घर का गुजारा करता। एक बार क्या सेठ जी की बीमारी और ज़्यादा बीमारी बढ़ गई, डॉक्टर कहने लगे बचने के चांसेस कम है भाईड़ो, <clears throat> खर्चो ज़्यादा है। बोला कोई बात ना, उन्हें जितने यारे पैर थे सब तो पैसा ले लियो और लेकर उस पर लगा दियो बाप को। और भगवान कैसी करनी हुई कि वो फिर भी स्वर्ग को सिधार गया। अब माथा पीट कर रोया कि ना तो बाप बचा ना धन बचा, कर्जे में मैं हो गया क्या करूं, दुखी बेचारा बहुत। तो उन्होंने सोची कम से कम अपने भाइयों के पास चल, कुछ तो रास्ता काट देंगे। भाइयों के पास आया कि भाई न्यू न्यू बात हो गई, बाप तो गुजर गयो और ऐसे ऐसे मेरे साथ ही हो गयो, हमने कर्जा भी हो गयो, एक काम करो मैं कुछ पैसा उधार दे दो, मैं थारा वापस कर दूंगा। तो भाई उसका मजाक उड़ाने लगे, कहने लगे ओहो बाप ले गया था, ये कर मार भी दियो, ये भी कर दियो, तुमने कहा था कुछ लियो कौन हो। एक कहने लग रहा था जी जिसकी इतने सेवा करी उससे मांग लेना, वही देगा ना, उससे मांगता ना, महादुर क्यों मांगने लग रहे हो, जो कुछ है उसका ये जान दो, हम नहीं देंगे भाई। <clears throat> उन्हें दुत्कार के मार पीट के चाल तो कर दी। अपनी नगरी में आ गया बेचारा <clears throat> जैसा था, पर भाई कहा था कर्जे वाले के टटन देते रोजाना भगवान का bhajan कर रहा था, भगवान का bhajan bhajan करते कहने लग गया हे भगवान कुछ तो रास्ता दो। भगवान की लीला थी, रात में सपना आया, सपना आया कि जो तेरा मकान है, तेरे मकान के पीछे एक दीवार है और दीवार के नीचे उसमें ना एक हांडी में सौ असरफिया धरी, जाके लिया।
बोला सौ रुपये रखी है। कहने लगा बरकत है। बोला बरकत तो कोई नहीं। बोला बरकत कोई नहीं तो फिर मैं कोई नहीं लेता। नाट गयो। <clears throat> पर दुख तो था अपने घरवाले तो बताया नहीं, कहती जाके देखते ले, कहता ना ये बरकत नहीं, देख कर क्या करूंगा। अगले दिन फिर वो सपना आया, वो बुजुर्ग फिर दिखाई दिया, फिर वह बात कही। बोला देखिए उस जो हांडी है उस हांडी के अंदर पचास हजार रुपया जाके लिया। उन्हें फिर वही पूछा बरकत है? अगला बरकत तो कोई ना। बोला कोई बात ना, फिर क्या। आगे फिर वह बात है अपने घरवाली तो बताई कि देखिए ऐसे ऐसे बात हुई। बोला बावली ले ले जाके कुछ तरह कहते बरकत तो कोई तो करूंगा क्या लेकर, ये बरकत है नहीं, फायदा क्या धन का लेके। अगले दिन फिर वही सपना आया, वही बुजुर्ग फिर दिखाई दिया, फिर कहने लगा कि देखे दस हजार रुपया जाके लिया, आज फाइनल बोल के जाऊं तने, मान जा मेरी बात। बोला बरकत है? बोला बरकत तो नहीं है। बोला बरकत नहीं तो फिर बोला क्या करूंगा। <clears throat> अपने घर तो उठते फिर बताया हो कि नहीं देख ले आज दस हजार रुपये मिल रहे हैं, कर्जा तो मुक जा, कम से कम आगे रोटी पानी खा लेंगे। कहता ना जो बरकत नहीं करूंगा के, अरे मैंने रहना है कर्जे में तो फायदा क्या है। आगे दिन फिर सपना आया, फिर वही आदमी दिखाई दियो सपने में, और वो कहने लगा देखिए उसको जो हंडोली उस हंडोली में एक असरफी रखी है, जाके लिया, रोटी खा लिया अगर गो टाइम ते <clears throat> एक दिन तो खा लेगा। न बोले बरकत है, तो कहने लगे हाँ बरकत तो है भाई। बोला फिर ठीक है। सुबह उठा <clears throat> अपने घर तो बगैर बताए जाकर जाकर हंडोली काट के देखी तो उसमें एक कसरफी पाई, गोज में घाल ली। <clears throat> सोची के काम करूं, सब आधा दिन बीत गया। उन्होंने सोची अरे छोड़ सब क्या है ना, आज तो कम से कम अपने बालका ने आप अच्छा तो खाना खा, जब बरकत है इसमें, बरकत इसमें है तो आज अच्छा खाना खाना चाहे कुछ भी हो जाए। गया एक मछली खरीद ली कि आज मछली बना के खाऊंगा, कम से कम बच्चे तो खुश होंगे, परिवार तो खुशी होगो। घरा ले आया, मच्छी चीरन लग गया तो देखा तो उसमें दो मोती निकले। क्या निकले हो? दो मोती, और वो अव्वल दर्जे के। जैसे ही वो खोले कर दो मोती चमक्यो दूर दूर तक, प्रकाश जबरदस्त निकलो। सीधा भाग्या जोरी के पास जो हीरे जवाहरात बेचा, बेचा करता लिया करता कि देखिए भाई ये मोती ही निकले, मोती है मेरे पास। तो बोला, अरे तो मोती अव्वल दर्जे के भाइयों, मैं अपनी पूरी प्रॉपर्टी अपना सबको उतना दे दूं जब भी पीछे पूरे को नहीं हो इसके तो। कहते क्यों बरकत थी ना उसमें।
बोला फिर, बोला भाई यहाँ खरीदार नहीं है इसका कोई। पर कहा रहे वो यह बात एक बार लेकर जा कान में के तो भाई फिर तो संसार में मेरा पाट जा, पता चला कि राजा ने पता चल गया। उन्हें बुलाया कि भाई सेठ जी के लड़के तेरे मैंने सुना है सेठ जी आगे दो मोती हैं। बोले हाँ जी हैं। बोले देखा, उन्हें जाके देखा एक यो है। बोले तो बहुत अव्वल दर्जे के भाई। बोले आज मेरे पास इतनी असरफी तो नहीं है अगर जो इसकी मैं कीमत पूरी कर सकूं, पर बाद में दे दूंगा। पर हाँ एक काम करे, दस नब्बे का दे ले जा और सारा असरफिया तो भरवा ले, वो इसकी कीमत पूरी नहीं होगी पर फिर बाद में दूंगा। कहता कहा करे ना बरकत, नब्बे का दे <clears throat> सारे लदवा दिए असरफिया ते, घर ले आया, आया आते कर्जा तारा। करा कर्जा हो तो इंसान का दिमाग नहीं काम करा करता, पहले जाते कर्जा उतारा और कर्जा उतार कर उसने मकान बनाया, महल बनाया, महल बना के दान पुण्य करना चालू कर दिया, अपना काम धंधा चालू कर लिया। कह रहे दान पुण्य के बगैर कुछ लिया नहीं करता, कोठी बना लो, दान पुण्य नहीं होगो तो कोठी बेकार है। क्यों? उसमें सुख शांति नहीं आओगी। अरे जो सुख <clears throat> और शांति शरीर में आओगी वो तब आओगी इंसान के अंदर जब दान करेगा। कितना ही बड़ा काम कर ले, कितनी अच्छी चीज खरीद ले, उससे शांति नहीं मिलती, उससे हवस बढ़ेगी, तृष्णा बढ़ेगी। <clears throat> तो उसने दान पुण्य चालना चालू कर दिया, गरीब आदमी रोजाना दान देने लग गया, पूरी नगरी में नाम हो गया। और उधर तो उसके तीनों भाई, उनके घर में बीमारी बढ़ गई, और बीमारी भी ऐसी बढ़ गयो कि जितना वो कमाया करते वो सब लागण लग गयो। कुछ दिन ऐसा बात हो गयो कि जो पूंजी थी घटनी चालू हो गयो। एक टाइम ऐसा आ गया कि कमा ले रखा ले और बीमारी ना लेकर सारा पूरा परिवार, तीनों भाइयों को परिवार पूरा बीमार। एक दिन भगवान की ऐसी करनी हुई, आंधी और तूफान और बारिश सब कुछ आ गया। जब तूफान आया तो घर हलने लग गया, सारा कुनबा बाहर आ गया और उस तूफान के अंदर वो घर भी पड़ गया, <clears throat> हो गए बेघर। कागरा करनी ऊपर वाले की भाई, सेवा का फल किसे किसे ने मिला और सबने नहीं मिलता, पर हाँ सेवा करे का कितना कहीं ना कहीं ना कहीं करके कर्म का मिलेगा जरूर। उन्हें सेवा नहीं करी, क्या हुआ कि जितना था सब कुछ खत्म हो गया। तो लोग बात कहने लगे भाई उस नगरी में चले जा, <clears throat> वहां एक सेठ जी हैं, वो तेरी कुछ थारी मदद कर सके। तो तीनों भाई अपने परिवार ने लेकर उस सेठ जी के दरवाजे पर चले गए। दरबान तक कहने लगे भाई सेठ जी ते मिलना है, हम तो बड़े परेशान हैं, हम भी सेठ हैं पर हम भी परेशान बहुत हैं, धन की बहुत अभाव है और मकान भी कोई ना मारा। तो कहता कोई बात नहीं, बुला लेता हूँ। बुला के ले आया दरबान। उन्हें देखा, दूर तो देख लिया, वो तुम्हारा छोटा भाई है, ये सेठ कितना हो गया।
तीनों भाई आपस में लखाऊं ये तो गलती हो गई, हम तो ताक बता दियो तुम्हारे पीठ के, जो मेरी हमारी हेल्प क्यों करेगा भाई, हमारी क्यों सोचेगा। पर कहा करे ना, <clears throat> जिसने सेवा करनी आती हो वो कभी इसके दुत्कारा नहीं करता। बोला भाई की बात हो गयो? बोला भाई बात ऐसे ऐसे हुई हमारे साथ। उन्होंने अपनी पूरी कहानी बताई कि नहीं मारी के लिए। बोला तू ऐसे धनवान कैसे बना? बोला तो मेरे बाप ने आशीर्वाद दिया था, उसकी सेवा करी थी तो उसके आशीर्वाद के कारण मैं बैठा। पर उन तीनों भाइयों के दिमाग में यो कि ये कुछ ना करे। सबसे पहले उन्होंने अपने घर में ले आया, चरण धोए कि तुम मेरे भाई हो, पूरा परिवार घर में बैठो, फिर उनका इलाज करायो, फिर उनका यथा जो, जो उनके सम्मान के योग्य मकान थे उनका मकान बना के दे दो कि तुम आराम करो, अपना काम धंधा चालू करो। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि बेटा भला को पूछे भाई तू कैसे बना? बोला मैं ऐसे बना, मेरे बाप ने आशीर्वाद दिया, मैंने उसकी सेवा करी तो आशीर्वाद दिया ना, और थाने उसको दुत्कारा तो तुम दुत्कार आज कहाँ खड़े हो। तो इसलिए सेवा करो, निष्भाव से करो।